हेलो यूट्यूबर्स एंड वेल्कम बेक टो एनदर टिटोरियल फ्रॉम एम्जेड लर्निंग और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने किसी भी एपल केंप्यूटर की होस्ट फाइल को कैसे मोडिफाई कर सकते हैं इस वीडियो टिटोरियल के लिए हम Mac OS महावे की होस्ट फाइल को मोडिफाई करेंगे जो कि इस वीडियो की रिकार्डिंग के वक्त तक एपल का करंड और लेटिस्ट उपरेटिंग सिस्टम है लेकिन अगर आप कोई प्रिवियस उपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहे हैं लाइक Mac OS High Sierra, Mac OS Sierra, Mac OS X, El Capitan, Mac OS X, Yosmite बगईर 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 तो इन सब उपरेटिंग सिस्टम में इसी तरीके को फालो करके आप उनकी होस्ट फाइल चेंज कर सकते हैं होस्ट फाइल में किसी भी किसम की मोडिफिकेशन करने से पहले मैं आपको रिकेमेंड करूंगा कि आप अपनी होस्ट फाइल का बैक अप बना लें ताकि किसी भी किसम की खलती या कम्प्लिकेशन की सूरत में आप इसको दुबारे रिस्टोर कर सकें तो host file का backup लेने के लिए आप go menu से go to folder में जाएं आप इसके लिए keyboard shortcut shift command gb use कर सकते हैं go to folder में जाने के बाद आपने यहां पे type करना है slash private slash etc slash hosts मैं आपको यह path इस वीडियो की description में दे रहा हूँ आप वहां से भी इसे अपने go to folder में copy paste करके अपनी host file तक रसाई हसल कर सकते हैं अब आपने यहां पे इस host file पे right click करके इसे copy कर लेना है और अपनी किसी भी safe location पे इसको paste कर देना है अब अगर आप चाहें तो इस window को close कर दें अब आप अपनी host file में modification करने के लिए एक मरतबा फिर go menu में जाएं और इस दफ़ा यहां से utilities को select करें आप इसके लिए keyboard shortcut shift command यू भी use कर सकते हैं बरहाल utilities पे click करने के बाद आपने यहां पे terminal app पे double click करके उसे launch करना है अब terminal में आपने एक छोटी सी command type करनी है sudo space nano space slash etc slash hosts अगर आप चाहें तो इस command को इस वीडियो की description से भी copy करके अपने terminal app में paste कर सकते हैं टाइप करने या paste करने के बाद आपने अपने keyboard से interior return की को press कर देना है अब यहां पे आपने अपने admin password टाइप करना है और फिर अपने keyboard से interior return की को press कर देना है आपके host file यहां पे open हो गई है अब आप इसमें जिस किसम की चाहें modification कर सकते हैं modification करने के लिए आप अपने arrow keys की मदद लेकर नीचे उपर दाएं और बाएं जा सकते हैं अब जिस जगा आपने modification करनी हो मिसाल के तोर पे मैंने इस side को यहां से remove करना है तो उसके लिए मुझे यह सारी entries remove करने पड़ेंगी तो मैं अपने keyboard की arrow keys की मदद से इस line के आखर में आ जाओंगा और अपने keyboard से delete button को प्रेस कर दूँगा और उस वक्त तक प्रेस रखूंगा जब तक कि यह सारा text remove ना हो जाए इसी तरह आप यहां पे आप जिस तरह की चाहें modification कर सकते हैं बहले आप किसी website को block करना चाहें या redirect या फिर किसी website के कोई shortcut बनाना चाहें जो भी चाहें आप यहां पे modification कर लें modification के लिए आप keyboard से entries type भी कर सकते हैं या किसी दूसरी जगह से वो entries copy करके उसे अपने टर्मिनल एप में पेस्ट भी कर सकते हैं जब आपकी modification कम्पलीट हो जाए तो आपने अपने keyboard से control और X की को एक साथ दबाना है और फिर इसके बाद अपने keyboard से Y की को प्रेस कर देना है और last में अपने keyboard से interior return की को प्रेस कर दें dead solve आपने successfully अपनी host file को modify कर लिया है अब अगर आप चाहें तो इस terminal एप को close कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको like करें और दिल खोल कर अपने दोस्तों के साथ इसको share करें ताके दूसरों को भी फाइदा पहुंच सके और अगर आप पहली मरतबा हमारा चैनल देख रहे हैं तो हमारे चैनल को subscribe करके इस bell icon को दबाना हर्गिज न भूलिएगा क्योंके हम अपने चैनल पर लेकर आते रहते हैं mobile, computer और IT से related मज़े मज़े की वीडियोs